पर एक बात बतादू, जितना साल मुझे लगे ना सफलता पाने के लिए, अब हिंदुस्तान में लोगों को उतने साल नहीं लग रहे हैं, क्योंकि एक तो यंग इंडिया आ गया है, यंग इंडिया नेटवर्क मार्केटिंग में उतर गया है, और जब यंग्स्टर्स को कमा रहे हैं, किस सोच के साथ कर रहे हैं, वो सोच आज मैं आपको बताने जा रही हूँ, तो आज का जो मेरा सेशन है, यह एड्रेस कर रहा है यूथ को, यह हमारी देश के जवान को, देखिए, हिंदुस्तान एक यंग कंट्री है, यहां की मेडियन एस देखा जाएं तो 28 understands means, 28 एर और अरवर है, अगर 15 साल से 24 साल तक की population देखी जाए, तो लगबग 18% population, हिंदुस्तान के जितनी टोटल population है, उसका 18% population 15 साल से 24 साल तक की अरो है, तो हिंदुस्तान एक यंग कंट्री है, पर यह यंउंग स्कinya रहे हैं, 15 साल से 24 साल की जब 18% population है, जो एक सबसे important age होती है, सबसे ज़्यादा energy वाली age होती है, सबसे ज़्यादा enthusiasm वाली age होती है, उस age का बच्चा हमारे देश में करता क्या है? पढ़ाई, पढ़ता है, पढ़ता है, पढ़ता है, अपने आपको भविश्य के लिए तयार करता है, कि कहीं किसी के लिए नौकवी करनी है, कहीं किसी और के सपनों पर काम करना है, किसी और को successful बनाना है, और खुद के सपनों को पूरा करना है, फ्रेंज कुछ hard fact है, जो हमें समझने होंगे, थोड़ा बदलना होगा, देखिए हिंदुस्तान को बदलना तो होगा, डेवलप जैसा उठना, बैठना, पाटी करना सीख लिया, पर उनके जैसा कमाना हमने अभी तक शुरू नहीं किया है, हम आज की तारिक में भी 24-25 साल की उमर तक हम पढ़ाई कर रहे हैं, पेरेंट्स पर डिपेंड करते हैं, पेरेंट्स ही हमारी पढ़ाई पर खर्चा करते हैं, उ आप जब शुरू करते हो, जिन्दगी के वो कहते हैं, जवानी तो आप सेटल होने में निकाल देते हो, पैसा इतना कि खुद का खर्चा तो खुद उठाने लगो, इस लाइक बंते बंते भी न, वो प्राइम एयर्स जो किसी एक की लाइफ के होते हैं, वो निकल जाते हैं ये अपने आप में बहुत बड़ा सच है, पर दूसरी तरफ ये भी सच है, कि जिन्नोंने नेटवर्क मार्केटिंग को समझ लिया है, जिन्नोंने समझ लिया है कि ये पढ़ाई के साथ साथ किया जा सकता है, जिन्नोंने समझ लिया है कि किसी भी और केरियर को पर्सियू कर करना चाहिए सबसे पहली बात अपने सपनों को शेटर होने से बचाने के लिए नेट्वक मार्केटिंग करना चाहिए जब हम बड़े हो रहे होते ना तो ममी बापा क्या कह रहे होते हैं बच्चों पढ़ लो बच्चों पढ़ लो पढ़ लोगे तो यह जाएगा पर लोगे तो फट लोगे तो हो जाएगा और बच्छा अपना सारा बच्छ मन खतंद करके लगा रहता है पड़ने में और नहीं पड़ता है तो बकता है नंबर कम आते हैं तो कैसी दाट पिटती है और क्या-क्या क्या घर होता है वो मुझे बताने की ज़रत नहीं है बड़ लिख करके जब नौकरी की दौर में घुसता है जब इंटर्व्यू देने शुरू करता है और जब नौकरी के लिए आगे पीछे कर रहा होता है तब क्या होता है? सच तो ये है, मुझे ये भी बताने की ज़रती है Friends जो भी बच्चा जैसे ही अपने कहते हैं आजजी विकामे लगता है बहुत सारे सपने उसके तूट जाते हैं जितनी महनत करी होती है, जिस आशाओं के साथ महनत करी होती है उन आशाओंगों पर ये आजकी तारीक में जो आर्ठिक परिस्तिया चल रही है, जो मंदी चल रही है, जो नौक्रियों के हाल चल रहे हैं, तो अगर आप छाहते हो कि आपके केरियर की शुरुआत हताशा से नहीं हो, आपके केरियर की शुरुआत जो है वो एक इतने डाॉन तो believe me, आप जब तक आपके दोस्त नौक्रिया ढूंड रहे होंगे तब तक आप नौक्रिया देने लाइक हालत में आ सकते हो, तो अपने सपनों को टूटने से बचाने के लिए हमें network marketing करना है, then network marketing करना है extra income के लिए, believe me, extra income बड़ी प्यारी चीज है, pocket money, क्यों ले पेरेंट हमें वो ऐसे हाथ करना अचानी लगता, हर कोई चाहता है कि मैं खुद की pocket money खुदन कर लूँ, पर हमारी country में क्या है, दूसरे देशों में जाओगे तो आप मैकडॉनल्ड पे अराम से नौकरी कर लोगे, न्यूस पेपर डाल लोगे, कुछ भी छोटे मोटे काम कर लोगे हमारी इडिया में थोड़ी नाग भी पेरेंट्स की उची है, बच्चों को छोटे मोटे काम करने नहीं देते हैं, और part-time opportunities इतनी available नहीं हैं, तो बच्चा चाहता भी है तो कमा नहीं पाता है और फिर उसको ultimately अपने पेरेंट्स से pocket money मांगनी पड़ती है, पर network marketing में, pocket money तो यूथ को network marketing करना चाहिए, then comes अगर financially free होना चाहते हो, या नहीं खाली pocket money नहीं कमानी है, अपने पापा को pocket money देनी है, अपने पापा को उनकी पसंद की कार दिलानी है, अपने भाई के लिए, अपनी बहन के लिए laptop लाना है, motorbike लानी है, अपनी मम्मी को वो उनको जो diamond set पसं होना, financially independent होना, यह बहुत प्यारी बात है, और हम सब होना चाहते है self-made, हर कोई self-made होना चाहता है, पट आसान नहीं होता, हम पढ़ाई करते हैं, हमारे parents, हमारे जितनी भी उनकी जीवन की कमाई होती है, बचत होती है, वो बचत हो हमारी पढ़ाई के लिए लगा देते हैं फिर हम उस पढ़ाई पे एक तरफ उधर खर्चा करा रहे होते हैं, दूसरी तरफ फिर जब हम इधर उधर आने जाने में, शौक माच पूरे करने में खर्चा करा रहे होते हैं, फिर अगर independent हो भी जाते हैं, business बिल्ड भी कर लेते हैं, किसी business के लिए पापा ममी ने पैसा से बी दिया, या MBA, BBA कराने के लिए भी पैसा डाल दिया, वो self-made की feeling तो नहीं होती है, अल्टिमेटली investment तो नहीं लोगों का है, क्या हो अगर आपको उनसे investment नहीं कराना पड़े, क्या हो आप खुद अपने पैसों से अपनी पढ़ाई करो, आप खुद अपने पैसों से और उस पैसे को बचा करके, और आप अपने पैसों से business शुरू करो बड़ा सा, self-made होने का सुख जो है, वो बहुत बड़ा है, और वो सुख ये business, definitely, network marketing business आपको दे सकता है, then comes कि, अगर आप अपनी energies को right channelize करना चाहते हो, friends, ये जो 15-16 साल से 25 साल तक की उमर है ना, हमारे पास बहुत energy होती है, और करने के लिए क्या होता है, बस सिर्फ पढ़ाई, सिर्फ पढ़ाई और सिर्फ पढ़ाई, फिर वो जो बाकी की energy है, उसका हम क्या करते हैं, उसे हम कहीं गलत channelize करते हैं, कहीं हम खाली shock moj में निकाल देते हैं, कुछ लोग गलत आदतों में तो network marketing में आना है, आप उस energy को right जगे पे channelize कर देंगे, constructive हो जाएंगे, personal growth के रस्ते पर निकल पढ़ेंगे, और ये business भी ना बड़ा नशा देता है, believe me, किसी और नशे की जरुरत नहीं होती जो network marketing में आ जाते हैं, ये business में उस success का नशा चड़ने लगता है, वो personal growth का नशा चड़ने लगता है, आप अपने आप से प्यार करने लगते हो, और आपकी energies right direction में right तरीके से आपके लिए काम करने लगती है, उसके लिए अगर network marketing किया जाए, तो definitely बहुत अच्छा लगता है, then comes कि entrepreneur skill develop करने के लिए network marketing कीज़े, अभी आप पढ़ाई कर रहे हैं, और आपक चार मंजीला, बड़ा सा रेडिमेड डारमेंड का showroom हो, या कोई भी अगर आपने business का खवाब कभी देखा है, तो जैसी आप 18 साल के होते हो, तो रंत आपको network marketing कर लेना चाहिए, क्यों? क्योंकि network marketing आपको बिना कोई पैसा खर्च किये, बिना किसी risk किये, बिना किसी loss के, entrepreneur बनना सिखा देता है, जो network marketing successfully कर लेता है, network marketing में हम ही अपने business के beyond भी होते हैं और हम ही अपने business के MD भी होते हैं, तो अब हो cycle complete करना आ जाता है business का, फिर उसके बाद जब आप कोई भी business करते हो, वो business successfully कर सकते हो, तो अगर आप entrepreneur skill develop करना चाहते हो, तो definitely network marketing करना है, then comes अगर leader ब leadership काम आती है, और तो और बीबी को संभालने के लिए भी, मिया को संभालने के लिए भी, घर परीवार को संभालने के लिए, बच्चों को संभालने के लिए, हर काम के लिए जिंदगी में leadership काम आती है, building में खुश रहने के लिए भी leadership काम आती है, और ये business, network marketing business, leadership develop करना सिख वो आपको एक अच्छा लीडर, एक अच्छा यूमन बींग, एक डाइनमिक परसन में कनवर्ट कर देता है. तो पढ़ाई करो, देखो मैं पढ़ाई को बिलकुल कम नहीं समझती, मैं खुद डॉक्टर हूँ बाइ क्वालिफिकेशन, मैंने अकाउंटिंग में पिएजडी करी है, मैंने मेरे बेटे को MBA कराया है, तो हम पढ़ाई को बहुत रिस्पेक्ट देते हैं, पर पढ़ाई हमा कोई सिखाता ही नहीं है, और अगर आप communication skills की बात करो, आप personal skills की बात करो, इसकी जो भी classes है वो बहुत मेहँगी हैं, अगर अच्छी है तो बहुत मेहँगी हैं, और फिर वो बहुत time consuming है, यह platform ही ऐसा है, और अपमे resilience आ जाएगी, आपमे patience आजाएगी, आपमे communication skills आ तो जैसी 18 साल का व्यक्ति होता है उसके पेरेंट्स को मैं तो कहती हूँ हिंदुस्तान के हर एक माबापको अपने बच्चों को धक्का देना चाहिए कि भईया जो भी करना है जिंदगी में 18 साल के होते ही नेटवक मार्केटिंग शुरू करना है अगर आप चाहते हो कि आपकी सेल्फ एस्टीम हाई हो आप खुद को प्यार करो आप में पर्सिस्टेंज आप यह जो वर्च्यूज होते ना जो सक्सेस्फुलों के जो वर्च्यूज होते हैं जो हम पहले तो फिर भी कथाओं में जा करना कीते हो तो समय समय पाष जरु यह जो कि अच्छा मार्केटिंग करना अगर या अरश करना यह थो आपको पर ख्लास में बने में stad मने में मदद कर अ को म Simone बनना हो lower class में खतम हो गए या एकाद कोई level का jump हो गया, network marketing करके आज आज आप अपने खांदान में सबसे रईस बन सकते हो, आज अपनी आप खांदान में सबसे ज़्यादा नामी गरामी बन सकते हो, सबसे ज़्यादा शोरत आपके पास हो सकती है तो अगर आप अपनी family को next orbit पे लेके जाना चाहते हो, अगर आप चाहते हो कि आपकी family आप पर proud feel करे तो definitely आपको network marketing करना है 10 comes कि अगर आपको fun चाहिए fun loving हो, घुमना फिरना पसंदे है शौक मोच पसंदे है, party पसंदे दोस पसंदे है, positive लोग पसंदे है, आप हर साल 2-3 विदेश आता कर लेना चाहते हो, गाडियां पसंदे है अगर अगर आपके लिए toy है तो network marketing definitely करना चाहिए इसमें इतना fun है, हम तो कहते ही है कि network marketing biggest friendship association है और आपको like-minded लोग मिलेंगे आपको खुश मिजाज लोग मिलेंगे आपको positive लोग मिलेंगे और फिर network marketing में बाइट डिफॉल्टी गारियां मिलती है घर मिलते हैं, foreign trips मिलती है घूमने फिटने का मौका मिलता है आपको देश के हर कोने-कोने में जाकर के अपने business को develop करने का मौका मिलता है किसी ने आपकी boundary नहीं बनाई होती It's so much fun अगर आप fun loving हो time freedom चाहते हो अपने परिवार के साथ time बताना चाहते हो खाली वो पैसा पैसा पैसे के बीचे भागने वाली machine नहीं बनना चाहते हैं तो definitely आपको network marketing करना है अगर आप life में uncertainty खतम करना चाहते हो देखिए अगर आप एक young girl हो आज आप पढ़ाई कर रही हो आप पढ़ाई में लगी भी हो और दिल लगा करके पढ़ रही हो फिर आपका career सेट हुआ मान लीजे आपने काम करना कहीं शुरू कि आपने जॉब करनी शुरू करी आप जॉब कर रहे हो दिली में आपकी शादी हो गई नासिक में क्या होकर होगे छोड़ चाड़ के निकल लोगे किसी एर फोर्स किसी डिफेंस परसन से होगी तो हर दो साल में चेंज करोगी आपने डॉक्टरी भी करिया आप डेंटिस भी होना और फिर अगर आपकी किसी एर फोर्स परसन से शादी हो गई आर्मी परसन से शादी हो गई तो क्या करोगे उनका ट्रांसवर होगा उनके साथ-साथ आप अपनी क्लीनिक उठा उठा के होगे आप कभी सेटल नहीं हो पाओगे ऐसे ही जब नेटवर्क मार्केटिंग में आ जाते हो तो हमारा तो पोर्टेबल बिजनस है आपने अपने पीहर में किया और फिर जिस सिटी में आपकी शादी हो गई उस सिटी में ले गए आपके हजबन का ट्रांसोर हुआ तो अच्छा है जितनी ज़्यादा आपको शेरों में घूमने का मौका मिलेगा उतनी शेरों में आपका बिजनस फैलता चला जाएगा पोर्टेबल बिजनस है ये तो ऐसा नहीं है कि भया अभी शुरू किया मेरे साथ क्या हुआ था मैं जोद्पुर इनिवर्सिटी में लेक्च्छरर थी मेरी शादी हो गई शादी में जाने के बाद घरवालों ने का तुम्हें क्या सुरू होते कुछ करने की तो बस सिर्फे घुंगट और घर में घुज गई थी अगर ये बिजनस नहीं मिला होता तो अभी तक तुम्हें खतम हो गई होती यह होता है लड़कियों के साथ कि वो पढ़ती हैं लिखती हैं कुछ काम करना शुरू करती हैं शादी होती है केरियर बदल जाता है को अपनी बेटी को जैसे कढ़ाई करना सिखाते हैं खाना बनाना सिखाते हैं ऐसी नेटवक मार्केटिंग सिखा देना चाहिए और उसमें ग्रोप तरह देना चाहिए इस बेस हैएं जहाः आपकी बेस हैं वही हमेशा रहना चाहते हो तो नेटवक मार्केटिंग करो आप अपनी पसंद से जाहğगे और शेमीने गर्मिया हो लंदन रहना सर्दी को दिली रहना जिस country में चाहो, उस country में जाना, अपना घर बनाना, अगर सच-मुच पसंद की जिन्दगी जीना चाहते हो, तो network marketing definitely करना है, lifestyle lead करना चाहते हो, style से life, क्या है ऐसी मजबूरी वाली, compromise वाली, नहीं, अगर lifestyle lead करना चाहते हो, best of the best gadgets हो आपके पास, हर थोड़े समय बाद आप camera खरीच सको, पसंद के laptop ले सको, अभी क्या होता है, मापाप कहते हैं, यह नहीं चलाना, नहीं बाइक नहीं चलानी, वो नहीं करना हो, इतने restriction रहते हैं, फिर जब बंदा खुद नौकरी करने लगता है, तो उसको और भी पैसे की कदर हो गई होती है, यहां भाईया, अभ अपनी wife को Switzerland घुमाने के लिए, लेके जाओ, अपनी husband को Switzerland घुमाने के लिए, नहीं हिंदुस्तान, हरेक हिंदुस्तानी खवाप देखता है, Switzerland के honeymoon के, और जाता का है, फुलू बना ली, माउंट अभू, कितने लोग हैं, जो Switzerland जाते हैं हनीमून के लिए, और कितने लोग हैं अगर आप एक लड़की हो, अगर आप चादी के बाद husband को बोलो कि बताओ किस जगे पर जाना है, मैं लेकर के जाती हूँ, कैसा रहेगा, friends, it's an amazing business, महनत यह, मैं यह नहीं कहते हैं, कोई lottery लग गई है, यह नहीं कि आज यह बिजनस शुरू करोगे, और कर यह सब हो क्यों सुनना है आपको वो शर्माजी के लड़के ने कर दिया, वो वर्माजी के लड़के ने कर दिया, क्यों नहीं आप चाहते हैं कि आपके पापा मम्मी यह कहें कि आप से अच्छा कोई बच्चा ही दुनिया में नहीं है, क्यों अगर आज आप एक लड़की हो और जो पैसे से हल की जा सकती है और अगर ये बात आप लोगों ने अर्ली एज में सीख ली और ये जो आपके सबसे एनर्जेटिक इयर्स चल रहे इन सालों में अगर आपने काम कर लिया तो मेरी उमर तक आते आते तो अरबपती खरबपती हो सकते हो तो बस आपको दिल लगा कर करना है सबसे बड़ी पात अगर स्किल्फुल इंडिया बनाना है मेक इन इंडिया बनाना है तो क्या करना है नेटवक मार्केटिंग करना है अपने देश में रह करके होता है अपनी देश की कंपनियों के साथ होता है अपने देश की लोगों के साथ होता है देश का पैसा करते यह business grow होता है देशवासियों को आगे बढ़ाते हुए यह business आगे लेकर के जाता है तो हमें कोई brain drain नहीं करना हमें पैसा कमाने के लिए किसी और देश में जाने की ज़रुत नहीं है हम अपने ही देश में रह करके अपने घर में रह करके अपने अपनों के बीच ही रह कर किये और बस network marketing की एक अच्छी सी company select कीजिए और दिल लगा करके network marketing कीजिए believe me हम तो थोड़ा लेट हो गए थे मुझे जब network marketing मिला मैं भी बूड़ी तो नहीं थी मैं भी जवानी थी पर जो ये youth की हम बात कर रहे न अगर आज हिंदुस्तान का youth समझ लेगा तो एक तरफ हि बहुत अच्छी खुशनुमा happy life lead कर सकेंगे friends मेरा बेटा है 25 साल का है मैं full time वो full time is business में आ गया है अगर ये business अच्छा नहीं होता तो मेरे पास इतना पैसा था मैं उसे कोई factory खुलवा सकती थी मैं उसे कुछ भी बड़े से बड़े chain of restaurant खुलवा के दे सकती थी कुछ भी क कर वा सकती थी मेरा एकलौता बेटा है पर अगर मैं उसे network marketing में लेकर किया हूं तो उसे पिस लिए क्योंकि network marketing youth के लिए बहुत अच्छा है आप भी समझ जाए कर जाए खुद भी जीच जाए परिवार को जिताइए और देश को जिताइए love you a lot all the very best